भूसेनबाद थाना के पहारी के तलहटे में बसा डंडिला गाओं में पचास वर्स ये सुदामा यादो नामक वेक्ति की वरजपात से मोथ होने की खबर मिली है ग्रामी सुतरों से मिली जनकारी अनुसार शुदामा यादो साम लगवा पांच बजे अपने खेत में खाद छिट ने गय थे हैं खाद छिट कर वापस आलने के क्रम में अचानक तेज हवा वा पानी की सांथ वरज पात होई जिसमें सुदामा यादो सुगी बांद के पास धरासाई होकर गिर गए मौके पर ही मोथ हो गई ग्रामीनों ने हुसेनाबाद अनुमंदलिय स्पताल पहुचाया जहां चिकिसकों ने मृत गोंसित कर दी उनका एक पुत्रों में एक पुत्री है दोनों की साधिक कर चुके हैं इस संबन्द में पुरो विधाग संजेकुमा संग यादो ने कहा कि सुदामा यादो काफी मिलनसार वह सहनसिल व्यक्ति के रुप में अपना पहजान बनाय था उन्होंने कहा कि समाज के प्रती उनका काफी लगाओ था उन्होंने इस दूख की घड़ी में भगवान से प्रा चायत के इवास्तमार सवी पाउंड कुमार चोधरी बिनेय सिंग कृष्णा यादो राम लखन यादो